ये Kerala Story आपने देखी है ये मूवी?
देखने ही नहीं दी, बच्चे को साथ लेके आए थे, छोड़ दिया पति ने अलग देखी।
अच्छा, देखने इसी को इस मूवी को देखने के लिए आए हुए हैं। आप Kerala Story को देखने क्यों आए हैं?
अच्छी मूवी है।
Kerala Story Movie वो एक मूवी है जो शायद बहुत पहले बन जानी चाहिए थी, जिसके बारे में हर एक टीवी चैनल डिबेट पर बात की जा रही है, वो मूवी बहुत पहले बन जानी चाहिए थी। नमस्कार, राधे राधे दोस्तों, मैं Saurabh Mahere एक बार फिर से आप सभी के समक्ष हूँ और मैं बात करने जा रहा हूँ, बात क्या मैं आपको रिव्यू देने जा रहा हूँ, मैं रिव्यू करने जा रहा हूँ The Kerala story जो मूवी कल मैं देख के आया हूँ। वाकई में एक दिल दहला देने वाली मूवी है। मूवी की जो स्टोरी है वाकई में एक हर एक हिंदुस्तानी, हर एक सनातनी को देखनी चाहिए, सुननी चाहिए। स्टोरी है तीन लड़कियों के बारे में। केरला की तीन लड़कियां होती हैं, जिसमें एक क्रिश्चियन लड़की होती है, दो हिंदू लड़कियां होती हैं और चौथी लड़की जो है इसके अंदर एक Muslim लड़की है। तो तीनों लड़कियों को जब तक स्कूलिंग होती है तब तक कहीं ना कहीं प्रेशराइज करती है धर्म परिवर्तन के लिए, ये समझाने के लिए ये कोशिश करती है, उनके दिमाग में ये गंदगी भरती रहती है कि दुनिया को चलाने वाला सिर्फ एक अल्लाह है, अल्लाह के सिवा कोई नहीं। मूवी के अंदर सबसे बढ़िया बात मुझे ये लगी कि इसमें एक क्रिश्चियन लड़की होती है जो इन सब बातों को नकारती है बार बार और उस Muslim लड़की से कहती है जस्ट शट अप, बहुत हो गया तुम्हारा, मुझे नहीं सुनना। जब उसका वहां पे कुछ ज्यादा नहीं कर पाती है तो वो अपने आप को वहां से दूर कर लेती है, वहां से उठकर चली जाती है। ये चीजें होनी चाहिए। आप किसी भी धर्म से हैं, अगर आपके धर्म के बारे में कोई कुछ गलत बोल रहा है तो आप में इतनी सामर्थ्य, इतनी हिम्मत होनी चाहिए कि आप उसको वहां जवाब दे सको। जवाब किसी भी भाषा में किसी भी तरीके से हो। अगर आप में इतनी हिम्मत नहीं है कि उसमें उस समय वहां आप किसी को जवाब दे सके तो अपने आप को वहां दूर कर लेना चाहिए। अगर आपके धर्म का, आपके मजहब का कोई मजाक बना रहा है, कोई उसकी खिल्लियां उड़ा रहा है, तो अपने आप को घृणित साबित होना, होने से बचना चाहिए। ये बहुत बड़ी लज्जा की बात है। आप अपने धर्म के ऊपर हंसी मजाक का हिस्सा बनते जा रहे हो। उस क्रिश्चियन लड़की ने वाकई में बहुत अच्छी सीख दी। अगर जो भी लोग इस मूवी को देखें या देख चुके हैं, उन, उन्होंने अगर इसको नोटिस किया हो तो वाकई में बहुत अच्छा लगा। दो जो हिंदू लड़कियां हैं जो अपने धर्म को थोड़ा बहुत मानती हैं, ठीक है, सनातन से अच्छी बात है, हिंदू धर्म से अच्छी बात है, लेकिन उस Muslim लड़की के बहकावे में आकर वो धीरे धीरे लव Jihad का शिकार हो जाती हैं। दो लड़के होते हैं, उन दोनों हिंदू लड़कियों से प्रेम का नाटक करते हैं, उनका शारीरिक शोषण करते हैं, इंटीमेट होते हैं। उनका मेन मकसद ये होता है कि इनको कैसे भी करके उस लेवल तक लेके जाया जाए जिससे ये खुद भी बाहर ना निकल पाएं। मतलब प्यार करो, मोहब्बत करो, जिस्मानी रिश्ते बनाओ, इंटीमेट हो, सेक्सुअल लाइफ इनके साथ थोड़ा बहुत एंजॉय करो, प्रेग्नेंट करके इनको छोड़ दो। एक तो इनके परिवार वाले इनको सपोर्ट नहीं करेंगे, परिवार वाले इनको सपोर्ट नहीं करेंगे तो ये कहाँ जाएंगे? आना हमारे पास ही है, मतलब Muslim लोगों के पास, Muslim जो आशिक है उन लोगों के पास में। अब वहाँ पे क्या होता है, तो दोनों लड़कियों में से एक प्रेग्नेंट हो जाती है, एक का बॉयफ्रेंड जो है नल्ला होता है ससुरा। नल्ला होने की वजह से एक Muslim, एक हिंदू लड़की बच जाती है, दूसरी जो लड़की है वो प्रेग्नेंट हो जाती है। प्रेग्नेंट होने के बाद में उसको पता चलता है कि प्रेग्नेंट हो चुकी हूँ, तब वो अपने बॉयफ्रेंड से कहती है कि भाई मैं प्रेग्नेंट हो गई हूँ, क्या करूँ मैं? तो लड़का पहले तो उस पर आरोप लगा देता है, भाई ए चल जा, पता नहीं कहाँ मुंह मार के आई है, किसी का नाजायज है, मेरे से क्यों बांध रही है। लेकिन Muslim लड़की फिर से वहां पर उसको टारगेट करती है, अगर तुम अपना धर्म परिवर्तन कर लो तो ये तुमसे शादी कर लेगा, अगर तुम Muslim धर्म अपना लो, कबूल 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 कर लो तो ये तुमसे शादी कर लेगा। लड़की क्या करे, प्रेग्नेंट हो चुकी, समाज का प्रेशर इतना बहुत ज़्यादा, और ऊपर से परिवार वालों से तो पहले से ही खपा हो जाती लड़की, वो परिवार तो पहले ही उसको नेगेटिव चीज़ें देने लग जाता है, तो वो मजबूरन वहाँ पर फिर वो अपना धर्म परिवर्तन करती है। धर्म परिवर्तन के बाद में लड़का गायब हो जाता है। मुल्ले मौलवी कहते हैं ठीक है लड़का वो नमक हराम निकला, या फिर क्या बोलते हैं Muslims की एक दूसरी भाषा में और है जिसको सभी हिंदुओं को बोलते हैं काफिर, ये काफिर था वो निकल गया भाग गया, तुम एक काम करो दूसरे लड़के से शादी कर लो। क्या मतलब भाई, आपने जिससे प्यार किया, जिसके साथ आपने जिंदगी जीने के सपने देके वो आपको प्रेग्नेंट करके छोड़ के भाग गया, आप दूसरे लड़के से शादी करोगे वो क्या करेगा तुम्हारे साथ? वही सब चीजें हैं इस मूवी के अंदर। जो लड़कियां कहती है ना मेरा वाला अब्दुल ऐसा नहीं है, उनको ये मूवी जरूर देखनी चाहिए। और ऐसी तमाम सैकड़ों स्टोरियां हैं यूट्यूब पे, वेबसाइटों पे, उनको जरूर पढ़नी चाहिए, सुननी चाहिए, देखनी चाहिए कि आपका वाला अब्दुल ऐसा कैसे नहीं है। और हम सब सनातनी लोगों को एक सीख मिलती है इस मूवी से, हमें अपने बच्चों को, छोटे-छोटे बच्चों को ये सीख देनी चाहिए, कहाँ किसके साथ कितनी दोस्ती करनी, कितना किसके साथ कितना रहना है, बहुत ज़रूरी है। आप भी कोशिश करिए अपने बच्चों को ये मूवी दिखाने की, ये मूवी की स्टोरी को सुनाने की, और उनको एक सीख दीजिए आपको किस लेवल तक, किस लोगों के साथ में कहाँ तक जाना है। उस क्रिश्चियन लड़की का जो रोल है, किरदार है, वो आपको अपने बच्चों के साथ जरूर साझा करना चाहिए। अपने धर्म के बारे में, अपनी जो धार्मिक शिक्षा है उसके बारे में अपने बच्चों को थोड़ा-थोड़ा करके कम से कम अपना बताना चाहिए कि जब उनको कोई ब्रेन वॉश करे, अपने धर्म से विमुख करे, तब वो चीज़ें वहाँ समझ जाएं कि भाई मेरा भी धर्म महान है, लाखों करोड़ों साल पुराना धर्म गलत नहीं हो सकता।
मानता हूं सनातन के अंदर इतने सारे देवी देवता हैं, वो सिर्फ इसलिए हैं कि आप किसी एक के प्रति जबरदस्ती पूजा ना करें। आपकी जिसके मन में आती है आप उसके उस रूप में उसको मानिए, क्योंकि वो निराकार परम ब्रह्म परमेश्वर है, किसी भी रूप में आपके साथ हो सकता है वो। तो जिस भी देवी देवता के चित्र के साथ आप फोटो करो, फोटो फ्रेम जो है उसके साथ पूजा करोगे, वो आपको उसी रूप में आपको ताकत देगा, आपके साथ रहेगा, आपका मनोबल बढ़ाएगा। ईश्वर एक नहीं है भैया, जो कहते हैं ना अल्लाह एक है, नहीं भाई, ईश्वर एक है, परम ब्रह्म परमेश्वर एक ही है। उसके बारे में पढ़ो मेरे सनातनी भाइयों बहनों, पढ़ो उसके बारे में और अपने आप को इस Kerala Story Movie का किरदार होने से बचाइए। धन्यवाद दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो और अगर मूवी देखने का आपका मन है तो ज़रूर जाइए और मूवी ज़रूर देखिए और वीडियो को कमेंट करके दूसरे लोगों के साथ शेयर करिए और अपने छोटे-छोटे बच्चों के साथ में, बच्चियों के साथ में ये कहानी ज़रूर शेयर करिए कि कैसे एक ट्रैप से बच सकते हैं आप। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।